Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज अपने डेटा स्ट्रक्चर डिज़ाइन के प्लेलिस्ट का वीडियो नंबर 18 करने जा रहे हैं। Leetcode नंबर 1381 मीडियम मार्क्ड है और इस मंथ का ये लास्ट प्रॉब्लम है, ठीक है। तो देखते हैं। और if you want to know about my life behind the scenes you can refer to this channel weekend with Mike. Design a stack with increment operation. Design a stack that supports increment operations on its elements. अब उसमें कुछ कुछ फंक्शंस दिए होंगे जो आपको कंप्लीट करना है। सबसे पहला ये आपका कंस्ट्रक्टर है जिसमें मैक्स साइज देगा वो, और आपका स्टैक का साइज ज़्यादा से ज़्यादा इतना होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, ठीक है। दूसरा फंक्शन क्या है, पुश। ये जो भी एलिमेंट आएगा आपको पुश कर देना है स्टैक पे until the stack has not reached maximum size, ठीक है। पॉप करना है, it returns it top of the stack और minus one if the stack is empty, ठीक है। और इंक्रीमेंट देखो ये इंपॉर्टेंट फंक्शन है, ठीक है। प्रॉब्लम एक्चुअली इसी पर बेस्ड है कि it increments the bottom के elements of the stack. मान लेते हैं ये आपका स्टैक है, तो यहाँ पर वन है, मान लेते हैं टू है, यहाँ पर फाइव है, और आपको बोला गया कि इंक्रीमेंट करना है टू कॉमा पाँच। मतलब क्या हुआ कि बॉटम के जो दो एलिमेंट्स हैं ना, उनमें पाँच पाँच का इंक्रीमेंट कर दो। तो बॉटम के दो एलिमेंट्स मुझे एक तो ये दिख रहा है और एक ये दिख रहा है, दोनों में पाँच पाँच का इंक्रीमेंट कर दो, प्लस फाइव प्लस फाइव, यही आपको करना है। If there are less than, देखो ये, ये भी एक इंपॉर्टेंट लाइन है, if there are less than K elements in the stack increment all the elements in the stack. ऐसे मान लेते हैं बोला कि भाई आ, ये बोल रहा है कि बॉटम के दस एलिमेंट को में पाँच का इंक्रीमेंट कर दो, बट भाई स्टैक का साइज ही तीन है, तो मतलब तीनों के तीनों एलिमेंट्स को इंक्रीमेंट कर दो, इसमें भी प्लस फाइव कर दो, इस पे प्लस फाइव कर दो, इस पे प्लस फाइव कर दो। यहाँ तक क्लियर है। मतलब के का वैल्यू जो है ना स्टैक के साइज से बड़ा भी हो सकता है, उस केस में स्टैक के सारे एलिमेंट्स को हम इंक्रीमेंट कर देंगे, ठीक है, बाय वैल्यू। तो एक एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे मान लेते हैं यहाँ पर स्टैक का साइज़ तीन रखा गया है, तो ठीक है, स्टैक का साइज़ मैक्सिमम तीन हो सकता है। पुश पुश, यानी कि पहले वन पुश किया, फिर टू पुश किया, वन पुश किया, फिर टू पुश किया, उसके बाद पॉप करने बोला तो ये टू पॉप हो जाएगा, तो हमारा आउटपुट क्या आएगा, टू। ये देखो यहाँ पर है ना। उसके बाद क्या है, पुश करना है टू को और थ्री को, तो टू को पुश किया मैंने, थ्री को पुश किया। उसके बाद है स्टैक डॉट पुश फोर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने फोर भी पुश कर सकते हैं, हाँ नहीं कर सकते ना, क्योंकि देखो स्टैक का साइज़ तीन है, अगर आप फोर यहाँ पुश करोगे तो स्टैक का साइज़ चार हो जाएगा, तो आपको पुश नहीं करना है फोर को। ये देखो stack still, stack is still one two three, do not add another elements as size is four, ठीक है। इस केस में पुश नहीं करेंगे हम लोग। Stack dot increment five comma hundred, इसका मतलब क्या हुआ, शुरू बॉटम के पांच एलिमेंट में हंड्रेड का इंक्रीमेंट कर दो, बॉटम के पांच एलिमेंट में, बट स्टैक का साइज ही तीन है, तो सब में हंड्रेड का इंक्रीमेंट कर दो, तो ये एक सौ एक हो जाएगा। सॉरी क्या था यहाँ पर, हाँ एक सौ एक था ना, तो एक सौ एक हो जाएगा, ये एक सौ दो हो जाएगा, ये एक सौ तीन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, stack dot increment two comma hundred, bottom के दो एलिमेंट में सौ का और इंक्रीमेंट कर दो, तो ये हो जाएगा दो सौ एक, ये हो जाएगा दो सौ दो। उसके बाद पॉप पॉप चार बार पॉप ऑपरेशन करना है, एक बार ऑपरेशन पॉप किया तो एक सौ तीन आया आउटपुट, ठीक है, ये पॉप हो गया मेरा। उसके बाद फिर से पॉप करना है तो दो आएगा, ये आएगा दो सौ दो, फिर से पॉप करना है तो दो सौ एक आएगा। फिर से लास्ट में एक बार और पॉप बोला है, बट अब पॉप कुछ कर नहीं सकते क्योंकि स्टैक का साइज एम्प्टी हो चुका है, तो उस केस में माइनस वन रिटर्न करना है, ठीक है। ओके, तो समझ में तो आ गया है और इसको बहुत ईजिली आप इम्प्लीमेंट भी कर सकते हो। इसको इम्प्लीमेंट करने के बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। मैं वो तरीका बताऊंगा जो सबसे बेस्ट है, बट मैं आपको फिर भी बता देता हूँ क्या-क्या तरीके हैं। सबसे पहला तरीका है कि आप नॉर्मल एक अरे ले सकते हो, और आपको कॉलेज में पक्का ये क्वेश्चन करवाया गया होगा। एक अरे ले लो और इम्प्लीमेंट कर दो स्टैक यूजिंग अरे, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। दूसरा हो सकता है कि आप अरे ना लेके कुछ और ले लो, मान लेते हैं आपने डबली लिंक लिस्ट ले लिया, ठीक है, या तो हाँ लिस्ट ऑफ इंटीजर ले लिया, इसके मदद से भी कर सकते हो, ठीक है। मेरा फोकस रहेगा अरे पर, ठीक है, कि अरे की मदद से कैसे हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले तो मैं अरे की मदद से एक सबसे बेसिक सोल्यूशन आपको बताऊंगा, ठीक है, उसके बाद उसी को फर्दर इम्प्रूव भी करूंगा। तो देखो यूजिंग अरे कितना ईजिली ये सॉल्व हो सकता है, ठीक है, इजी मार्क्ड प्रॉब्लम हो सकता है ये। आ, मान लेते हैं आपको कस्टम साइज़ दे रखा है, मैक्सिमम साइज़ आपको दे रखा है थ्री, अरे का मैक्सिमम साइज़ इतना होना चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, स्टैक को इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ मैं यूजिंग अरे, तो मैं एक अरे ले लूँगा या तो वेक्टर ले लूँगा। मान लेते हैं मैंने वेक्टर ले लिया एक, अभी ये खाली है तो उसमें कोई भी एलिमेंट नहीं है, इसका नाम मैं एस टी रख देता हूँ, ठीक है। और जैसे ही जैसे मैं इसमें एलिमेंट डालूंगा तो मुझे पता होना चाहिए ना कि टॉप एलिमेंट जो है वो किस इंडेक्स पर है, ठीक है। तो मैं एक वेरिएबल ले लूँगा टॉप एलिमेंट का इंडेक्स को पॉइंट आउट करने के लिए। अभी तो अरे मेरा खाली है तो इंडेक्स नंबर माइनस वन डाल देता हूँ इसमें अभी, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, ओके। तो मान लेते हैं मेरा पहला ऑपरेशन आया पुश वन, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ तो मैं ये चेक करूँगा कि मैं, मैं पुश कर भी सकता हूँ कि नहीं। तो मुझे ये चेक करना चाहिए कि क्या स्टैक का साइज़ जो है वो लेस देन एन है ना, तभी तो कर सकते हो। हाँ, लेस देन एन है, ठीक है, एन तो थ्री है, अभी स्टैक का साइज़ ज़ीरो है, तो मैंने वन को पुश कर दिया, ठीक है। तो अभी स्टैक का साइज़ देखो वन हो चुका है, इंडेक्स नंबर ज़ीरो पर पहला एलिमेंट आया है, ठीक है। तो देखो जी, याद एक चीज़ ध्यान देना यहाँ पर, अभी टॉप इंडेक्स माइनस वन को पॉइंट कर रहा है, तो मैं टॉप इंडेक्स को सबसे पहले तो क्या करूँगा, प्लस प्लस करूँगा, इंडेक्स प्लस प्लस, इसकी वजह से होगा क्या, टॉप इंडेक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी, है ना। तो मैं क्या करूँगा, ज़ीरो, और इसका मतलब क्या हुआ कि ज़ीरोथ इंडेक्स पर ये एलिमेंट जाएगा, राइट। तो कोई अगर मुझसे पूछता है कि भाई तुम्हारा टॉप एलिमेंट कौन है, तो तुम बोल देना कि ज़ीरोथ इंडेक्स पर है मेरा टॉप एलिमेंट, ठीक है। और इसको स्टैक की तरह देखोगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा कि वन यहाँ पर है, अभी टॉप एलिमेंट यही है, ठीक है। ओके, मान के चलते हैं इसके बाद आया आपके पास पुश ऑपरेशन टू का, ठीक है। ओके, तो फिर से पुश करना है, पुश कर सकते हैं क्या? हाँ, क्योंकि अभी इसका साइज़ लेस देन एन है। तो फिर से मैं वही करूँगा, सबसे पहले टॉप इंडेक्स को प्लस प्लस करूँगा ताकि एक, अ, टॉप एलिमेंट अभी इसके बाद आएगा ना। तो मैंने टू को पुश कर दिया, इंडेक्स नंबर वन हो गया, टॉप इंडेक्स देखो वन हो चुका है मेरा, ठीक है। तो हर बार मैं यही करूँगा, इंडेक्स अभी वन पर मेरा टॉप है। तो कोई मुझसे अगर पूछे कि टॉप एलिमेंट बताओ तो कौन सा है, तो तुम बोलना कि इंडेक्स नंबर वन पे जो भी एलिमेंट है वही मेरा टॉप एलिमेंट है। यहाँ तक क्लियर है? ओके, ठीक है। इसके बाद स्टैक मान लेते हैं लोगों ने बोला कि भाई पॉप करके दिखाओ, ठीक है। तो पॉप में कुछ नहीं, सबसे पहले देख लेंगे स्टैक का साइज़ ज़ीरो तो नहीं है, अगर ज़ीरो है तो माइनस वन रिटर्न कर देंगे, बट ज़ीरो यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो मुझे इस वाले एलिमेंट को पॉप करना है, तो आप आराम से इसको पॉप कर लो, ठीक है। और पॉप करने के बाद टॉप इंडेक्स को घटा देना है ना, मतलब ये अब ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि आपने इसको हटा दिया है। तो स्टैक का साइज़ वापस से वन हो गया है और टॉप एलिमेंट मेरा वापस से इंडेक्स ज़ीरो वाला हो गया। यहाँ तक क्लियर है? अब देखो म-, मान के चलते हैं फिर से पुश करने बोला, अ, टू को, थ्री को, ठीक है। तो अब देखो ध्यान दो, मैंने जैसे ही पुश किया, अ, थ्री को तो मेरा टॉप इंडेक्स अभी अपडेट होके टू हो चुका होगा। यहाँ तक क्लियर है? ठीक है। तो अब मान के चलते हैं मुझे एक ऑपरेशन दिया गया, इंक्रीमेंट करना है, अ, दो एलिमेंट को। क्या था मेरा इनपुट यहाँ पर? इंक्रीमेंट करना है पाँच एलिमेंट को बाई हंड्रेड, ठीक है, फाइव कॉमा हंड्रेड। इसका मतलब क्या हुआ कि शुरू बॉटम के पाँच एलिमेंट्स, ठीक है। तो देखो ये तो वेक्टर है ना, तो इस अगर इसको स्टैक में रिप्रेजेंट करोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा, वन यहाँ पर, टू यहाँ पर, थ्री यहाँ पर, ठीक है। तो बॉटम के पाँच एलिमेंट्स देख रहे हो कौन कौन से हैं, एक यहाँ से स्टार्ट होगा ना, नीचे से स्टार्ट होगा, लेकिन यहाँ पर वेक्टर में कहाँ से स्टार्ट होगा, इंडेक्स नंबर ज़ीरो से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो मुझे पाँच एलिमेंट्स चाहिए, ओके। तो बट यहाँ पर पाँच एलिमेंट है नहीं, तीन एलिमेंट ही हैं, तो तीनों को मैं इंक्रीमेंट कर दूंगा। अब देखो कहाँ से स्टार्ट करूँगा इंक्रीमेंट करना, इंडेक्स नंबर ज़ीरो से स्टार्ट करूँगा। ज़ीरो, इसमें हंड्रेड जोड़ा तो क्या हो जाएगा, एक सौ एक हो जाएगा, ये एक सौ दो हो जाएगा, ये एक सौ तीन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है? ओके। तो मैं नॉर्मल सा फॉर लूप लगा दूंगा इन सबको इंक्रीमेंट करने के लिए। For I is equal to zero, I is less than, कौन से इंडेक्स तक जाएंगे वो अभी निकाल लेंगे, आई प्लस प्लस, ठीक है, और मेरा S T of I plus is equal to सब में वैल्यू जोड़ ऐड कर दूंगा जितना वैल्यू है। ठीक है, अब देखो कहाँ तक जाऊँगा, ये लिमिट मुझे कहाँ तक करना है, देखो ध्यान देना, जो मेरा, अ, लिमिट इंडेक्स होगा, limit index will be equal to, मैंने क्या बोला था, के की वैल्यू बड़ी भी हो सकती है ना, के की वैल्यू बड़ी भी हो सकती है स्टैक के साइज से, तो मिनिमम ऑफ के कॉमा स्टैक का जो भी साइज़ है उसका वो ले लेंगे ना। ठीक है, क्योंकि के का वैल्यू ज़्यादा भी हो सकता है, जैसे यहाँ पर हुआ ना, के का वैल्यू पाँच है बट मेरा स्टैक का साइज़ तीन है, तो यहाँ पर पाँच कॉमा तीन क्या हो जाएगा, मिनिमम कौन है, तीन है, तो I is equal to zero, I is less than three, यानी कि इंडेक्स नंबर टू तक ही हम लोग जाएंगे। यहाँ तक क्लियर है? ठीक है, तो देखो यहाँ पर पुश और पॉप ऑपरेशन आपको ओ वन दिख रहा है, मतलब पुश ऑपरेशन तो क्लियरली ओ ऑफ वन है, पॉप ऑपरेशन भी ओ ऑफ वन है, ठीक है, लेकिन आपका जो इंक्रीमेंट ऑपरेशन है ना, देख रहे हो, इंक्रीमेंट ऑपरेशन जो है इसमें वर्स्ट केस में क्या हो रहा है, ओ ऑफ के लग रहा है, मतलब मिनिमम ऑफ, अ, के या स्टैक डॉट साइज। ठीक है, ये ओ ऑफ वन नहीं हो रहा है आपका। अगर इंटरव्यूअर ने बोल दिया कि भाई इंक्रीमेंट ऑपरेशन भी ओ ऑफ वन होना चाहिए, तब आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा कि कैसे किया जाए इसको। ठीक है, तो मैं उसी अप्रोच पर अभी डिस्कशन करूंगा। अब देखो ध्यान दो, how to make that increment वाला function run in one time. ठीक है, देखो प्रॉब्लम क्या है ना कि जब आपको इंक्रीमेंट फंक्शन दिया जा रहा है, इंक्रीमेंट फंक्शन बोला जा रहा है कि के एलिमेंट्स में इतना वैल्यू ऐड कर दो बॉटम के के एलिमेंट्स में, तो आप उसी के उसी वक्त उसको इंक्रीमेंट कर रहे हो सारे के सारे के एलिमेंट्स को। बट आपको चलो ठीक है इंक्रीमेंट अभी कर रहे हो तो, बट अभी आपसे इंक्रीमेंटेड वैल्यू मांगा कहाँ गया, आप बाद में भी तो इंक्रीमेंट कर सकते हो। ठीक है, अभी एक इंक्रीमेंट कर दो, बाद में बाकियों को इंक्रीमेंट कर देना जब वैल्यू मांगा जाएगा। जैसे एग्जांपल दे रहा हूँ, मान के चलते हैं यहाँ पर दस था, यहाँ पर ग्यारह था, यहाँ पर बारह था, और किसी ने बोला कि भाई इंक्रीमेंट कर दो सब में, नहीं बॉटम के टू एलिमेंट्स में, अ, पाँच पाँच का इंक्रीमेंट कर दो, तो ये क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, राइट। तो मैं बोल रहा हूँ कि अभी आपको बस इंक्रीमेंट करने कहा गया है, अभी वैल्यू आपसे नहीं मांगी गई है, तो आप अभी इंक्रीमेंट ना करके मान लेते हैं के इज इक्वल टू दो था शुरू के बॉटम के टू एलिमेंट्स, तो आप क्या करो ज़ीरो वन टू, दो एलिमेंट्स है ना बॉटम के, एंड वाला जो एलिमेंट है ना यहाँ पर, जैसे इस, ये दो एलिमेंट का एंड एलिमेंट कौन है, लास्ट एलिमेंट कौन है, ये है ना ग्यारह, इंडेक्स नंबर वन है। तो इंडेक्स नंबर वन को मार्क कर लेते हैं कि भाई इंडेक्स नंबर वन तक के एलिमेंट में ना मुझे दो तक का इंक्रीमेंट करना था, ठीक है, दो का इंक्रीमेंट करना था, तो मैं इंक्रीमेंट नाम का एक वेक्टर ले लूँगा, ठीक है, इंक्रीमेंट इसमें ब, मैं बस ये स्टोर करके रखूँगा, जैसे यहाँ पर देखो इसका भी साइज़ ज़ीरो वन टू रख लिया मैंने, और यहाँ पर मैं ये लिख लूँगा कि भाई इंडेक्स नंबर वन तक के एलिमेंट में मुझे दो का सॉरी कितने का इंक्रीमेंट करना था, पाँच का इंक्रीमेंट करना था ना, value is equal to five है, फाइव तक का इंक्रीमेंट करना था। मैंने अभी स्टोर करके रख लिया है, बट अभी मैंने इसमें कोई चेंज नहीं किया है। देख रहे हो ये अभी भी दस है, अभी भी ग्यारह है, ये अभी भी बारह है, कोई चेंज नहीं किया। बट ये इंस्ट्रक्शन मैंने फॉलो करने के लिए क्या किया, मुझे दो एलिमेंट्स को इंक्रीमेंट करना था, बॉटम के दो एलिमेंट्स को। मैंने क्या किया, बॉटम के दो एलिमेंट्स पूछे गए थे ना, तो उसका जो लास्ट एलिमेंट का जो इंडेक्स है, है ना, उसमें मैंने ये वैल्यू डाल दी कि पाँच का इंक्रीमेंट करने कहा गया है। मैं फ्यूचर में जब वैल्यू रिटर्न करना होगा तो मैं ये वैल्यू ऐड करके रिटर्न कर दूंगा, ठीक है, ओके। अब मान के चलते हैं आपसे पॉप कहा गया आप, आपको, ठीक है, तो आपने पॉप कर दिया इस बारह को, ठीक है। तो बारह को पॉप करने से पहले ये चेक कर लेना कि बारह का इंडेक्स क्या है, दो है ना, तो ये चेक कर लेना कि क्या इंडेक्स नंबर दो के लिए कोई इंक्रीमेंट था क्या, नहीं इंक्रीमेंट नहीं था, ये रहा यहाँ ज़ीरो है अभी, ठीक है, इधर भी ज़ीरो है अभी, ओके। तो बारह में कुछ ऐड नहीं करेंगे, बारह एज इट इज़ आप रिटर्न कर देना, तो आपका आंसर आ जाएगा बारह, और ये पॉप हो गया। अब आपका टॉप एलिमेंट ये है, ठीक है। अब देखो ध्यान देना, अब मान के चलते हैं फिर से पॉप ऑपरेशन आया, ठीक है, तो आपको रिटर्न करना है ग्यारह, बट मैंने क्या बोला था, ये इंडेक्स नंबर वन है ना, तो इंडेक्स नंबर वन के करस्पॉन्डिंग देख लेते हैं इंक्रीमेंट करना था क्या, हाँ करना था, तो मैं क्या रिटर्न करूँगा, ग्यारह प्लस इसमें वैल्यू कितनी है, पाँच है, पाँच है, सोलह रिटर्न करूँगा, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो सिंस यहाँ पर पाँच को हमने यूज़ कर लिया है, ठीक है, तो मैं इसको आप ज़ीरो कर दूंगा कि अब इंक्रीमेंट की ज़रूरत नहीं है, इसको मैंने पॉप कर दिया है, ग्यारह पाँच सोलह रिटर्न कर दिया मैंने, ठीक है। बट एक बहुत ज़रूरी चीज़ याद करो, प्रॉब जब स्टार्टिंग में इंक्रीमेंट बोला गया था तो मैंने बोला था ना कि इंडेक्स नंबर ज़ीरो से वन तक के सारे एलिमेंट्स को इंक्रीमेंट करना है, बट मैंने तो बस यहाँ पर इंक्रीमेंट की वैल्यू लिखी थी फाइव, राइट है। तो अभी मैंने इसको ज़ीरो कर दिया, तो मैं क्या करूँगा, इसके जस्ट बगल वाले एलिमेंट में वो फाइव की वैल्यू ट्रांसफ़र कर दूंगा। क्यों, याद करो इन दोनों में मुझे फाइव का इंक्रीमेंट करना था, बट मैंने इसके एंड वाले एलिमेंट के इंडेक्स में बस फाइव लिखा था, है ना। तो जैसे ही मुझे यहाँ पर फाइव मिला, मैंने यूज़ किया इसको और इसको ट्रांसफ़र कर दिया यहाँ पर, ठीक है। अब मुझे अगर पॉप बोला जाएगा ना, तो मैं इस दस को देखूंगा कि दस दिखा, बट दस का इंडेक्स क्या है, ज़ीरो है, मैं ज़ीरो पर गया, मैं देखा यहाँ पर फाइव है, ठीक है, तो फाइव कर दिया मैंने, इसका भी आंसर, इसका आंसर हो गया पंद्रह। देख रहे हो, मतलब हमारा आंसर एकदम करेक्ट आ रहा है, ठीक है। इसको हम ज़ीरो कर देंगे क्योंकि अब ये यूज़ हो चुका है और इसके पहले कोई एलिमेंट है नहीं, तो यहीं पर रुक जाएंगे और हमारा स्टैक एम्प्टी हो चुका है, ठीक है। तो इसको पता है क्या बोल रहे हैं, आप आपने नोटिस किया कि हमने स्टार्टिंग में फाइव यहाँ डाला था, जैसे ही ये वाला एलिमेंट पॉप हुआ एक्स प्लस फाइव मैंने रिटर्न कर दिया, फिर मैंने जाके इस फाइव को यहाँ प्रोपगेट किया, इसको ज़ीरो बना दिया, ये पॉप हो गया मान लेते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं वाई होता तो अब मुझे पॉप बोला जाता तो मैं वाई प्लस फाइव रिटर्न करूँगा, ठीक है। तो देख रहे हो यहाँ पर मैं प्रोपगेट कर रहा हूँ इंक्रीमेंट वाले वैल्यू को, प्रोपगेट कर रहा हूँ और बाद में मैं प्रोपगेट कर रहा हूँ, तुरंत नहीं कर रहा हूँ। जिस वक्त बोला गया उसी वक्त प्रोपगेट नहीं कर रहा हूँ, बाद में कर रहा हूँ, जब यूज़ हुआ उसके बाद। इसीलिए इसको बहुत लोग क्या बोलते हैं, लेज़ी प्रोपगेशन मेथड, ठीक है, लेज़ी प्रोपगेशन। ओके, ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं और this is one of them. तो यहाँ पर आपको दिख गया होगा कि कितने आसानी से हमने ओ वन टाइम में इंक्रीमेंट को भी सॉल्व कर लिया है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है? ओके, और एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। मान के चलते हैं अभी आपका स्टार्टिंग फेज़ है, सब जगह ज़ीरो है और यहाँ पर one comma two comma three है, ठीक है। अब मान के चलते हैं आपका ऑपरेशन कुछ ऐसा है कि सबसे पहले आपको इंक्रीमेंट बोला गया, अ, यहाँ पर मान लेते हैं पहला कॉल था आपका, इंक्रीमेंट करो शुरू के दो वैल्यू को पाँच पाँच से, ठीक है। तो शुरू के दो वैल्यू है ना, तो मैं, अ, शुरू के दो वैल्यू मतलब ये हो गया, इसका एंडिंग एलिमेंट कौन है, ये टू है, इसका इंडेक्स क्या है, ज़ीरो वन टू वन है, तो वन में मैं यहाँ पाँच ऐड कर दूंगा, ठीक है। मान के चलते हैं दोबारा इंक्रीमेंट फंक्शन आ गया और बोल रहा है शुरू के दस एलिमेंट में, अ, तीन ऐड करो, तो दस एलिमेंट तो है ही नहीं भाई, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि तीनों के तीनों एलिमेंट को हम इंक्रीमेंट करेंगे तीन से, बट अभी नहीं करेंगे, ठीक है। पूरे एलिमेंट को इंक्रीमेंट करना है तो अभी नहीं करेंगे, बस इसी जितने को इंक्रीमेंट, पूरे एलिमेंट को इंक्रीमेंट करना है ना, तो इसका लास्ट एलिमेंट ढूंढ लो, उसका इंडेक्स क्या देखो तो टू है, इसका इंडेक्स टू है ना, तो यहाँ पर टू पर जाओ और यहाँ पर कितना से एडिशन करना था, तीन से करना था ना, तो यहाँ पर तीन ऐड कर दो, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है? ओके, अब देखो यहाँ पर मज़ा आएगा। अब मान के चलते हैं पॉप दिया गया आपको, ठीक है, तो आपने तीन टॉप एलिमेंट ये तीन है, तो तीन आपने पॉप तो कर लिया, बट इसी इंडेक्स पर देखो यहाँ पर तीन वैल्यू था, ठीक है, तो प्ल-, तीन प्लस तीन यहाँ पर छः हो गया, इसका आंसर छः होगा, ठीक है। तो अभी आपका टॉप है ये। अब देखो याद करो मैंने क्या बोला था, प्रोपागेट करना है आपको, तो ये तीन को आपको यहाँ प्रोपागेट कर देना चाहिए था, इसको आपने ज़ीरो बनाया और यहाँ पर तीन आपने प्रोपागेट कर दिया, तो देखो यहाँ पर आठ का इंक्रीमेंट हुआ, और ये आठ का इंक्रीमेंट होना भी चाहिए था, क्योंकि याद करो पहला इंक्रीमेंट था कि शुरू के दो एलिमेंट पर पाँच पाँच का इंक्रीमेंट करना है, उसके बाद सारे एलिमेंट में तीन तीन का इंक्रीमेंट करना है। तो, तो इसमें देख रहे हो इतने इन दोनों एलिमेंट्स में आठ का इंक्रीमेंट हो गया ओवरऑल। तो यहाँ पर ही मैंने वही किया कि देखो जैसे ही मैंने इसको प्रोपिगेट किया यहाँ पर, तो पाँच प्लस तीन यहाँ पर आठ का इंक्रीमेंट हो गया, five plus three that is eight का इंक्रीमेंट हो गया। तो अब मुझे अगर पॉप बोला जाएगा ना, तो मैं यहाँ पर टू पॉप किया मैंने, ठीक है, बट यहाँ पर देखो उसी इंडेक्स पर यहाँ पर आठ है, तो two plus eight that is ten हो जाएगा मेरा वैल्यू। यहाँ तक क्लियर है। इसको मैंने पॉप कर दिया है और इसको अब मैं ज़ीरो कर दूंगा, और यहाँ पर जो भी वैल्यू तो मैं यहाँ पर प्रोपेगेट कर दूंगा, तो यहाँ पर अब आठ आ गया। अब मुझे दोबारा पॉप बोला जाएगा तो मैं इस वन को पॉप करूँगा और ये एट को यहाँ पर ऐड कर दूंगा, नाइन आ गया आंसर। इसको वापस से ज़ीरो बना दूंगा, इसके लेफ्ट में कुछ है नहीं और स्टैक भी एम्प्टी हो गया, हमारा कहानी ख़त्म हो गया। तो देख रहे हो हम लोग प्रोपगेशन कर रहे हैं इंक्रीमेंट वाले वैल्यू का, स्लोली, वो भी बाद में कर रहे हैं, तुरंत नहीं कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो यही सिंपल सी स्टोरी थी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। अब आराम से आप इसका कोड कर सकते हो, चाहे तो आप वीडियो बंद कर दो, कोड खुद से कर लो, मैं आपको कोड करके दिखा भी देता हूँ। तो चलो इसका कोड करते हैं। मैंने क्या बोला था कि दो चीज़ें मैं करूँगा। सबसे पहले स्टैक को इम्प्लीमेंट करने के लिए मैं एक वेक्टर यूज़ करूँगा या तो अरे यूज़ करूँगा, इसका नाम मैं एस टी रख देता हूँ। और एक और वेक्टर मैं लेकर आऊँगा किसके लिए, इंक्रीमेंट स्टोर करने के लिए, ठीक है, ओके। और स्टैक का मैक्सिमम साइज़ एन में स्टोर कर दूंगा कि इतना मैक्सिमम साइज़ हो सकता है, N is equal to max size. यहाँ तक क्लियर है, ओके। अब आगे बढ़ते हैं। अब सबसे पहले एक चीज़ पर ध्यान दो, मैंने याद है बोला था ना कि आप एक वेरिएबल रख सकते हो टॉप इंडेक्स, इसके स्टार्टिंग में वैल्यू माइनस वन रखो, ठीक है, बट उसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप ज-, ये वेक्टर है ना, तो आप आराम से इसका टॉप एलिमेंट निकाल सकते हो बहुत ईजिली। कैसे निकालोगे, एस टी डॉट बैक, आराम से निकल जाएगा क्योंकि वेक्टर है ना, इंडेक्स की ज़रूरत नहीं है, कोई चिंता नहीं है मुझे। तो आप उस इंडेक्स को भी इग्नोर मार सकते हो, उसकी ज़रूरत नहीं है। तो चलो पुश फंक्शन पर आते हैं। तो मैंने क्या बोला था कि पुश तभी कर सकते हो जब स्टैक का size less than maximum size होना चाहिए, ठीक है। अगर स्टैक का साइज़ लेस देन एन है तभी मैं इसको पुश कर रहा हूँ। तो देखो यहाँ पर मैंने पुश कर दिया। अब सिंस स्टैक में एक एलिमेंट डाला है मैंने, तो उसके करस्पॉन्डिंग क्या इंक्रीमेंट होगा वो भी डालना पड़ेगा मुझे। बट सिंस अभी कोई इंक्रीमेंट नहीं है तो देखो इंक्रीमेंट की वैल्यू मैंने यहाँ पर ज़ीरो डाला है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, इस चीज़ पर ध्यान देना ये वाला, ठीक है, no increment as of now, क्योंकि अभी जस्ट ये एलिमेंट आया है, नया इंडेक्स यहाँ पर आया है, ठीक है। तो इंक्रीमेंट में भी मैंने नया एलिमेंट इंसर्ट कर दिया है। अब पॉप पर आते हैं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है। सबसे पहले तो ये चेक मार लूँगा मैं कि अगर स्टैक का साइज़ मेरा ज़ीरो है तब तो मैं कुछ पॉप नहीं कर सकता, मैं माइनस वन रिटर्न कर दूंगा। यहाँ तक क्लियर है। अब हम लोग क्या करते हैं, इंडेक्स निकालते हैं। Int index is equal to S T dot size minus one. याद करो ये क्या होता था, एस टी डॉट बैक से आपको एलिमेंट भी मिल जाएगा और आप इंडेक्स कैसे निकाल सकते हो लास्ट वाले एलिमेंट का, S T dot size minus one, ठीक है, इंडेक्स ऑफ टॉप एलिमेंट। यहाँ तक क्लियर है, ओके। तो इंडेक्स तो मिल गया। सबसे पहले तो ये देख लेंगे कि अगर इंडेक्स ग्रेटर देन ज़ीरो है मेरा, ठीक है, अगर इंडेक्स ग्रेटर देन ज़ीरो है तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो increments of I D X minus one में क्या करूँगा, increments of I D X. याद करो ये चीज़ कर रहे थे ना, लेज़ी प्रोपेगेशन कर रहे थे, है ना। Increments obviously I D X greater than zero होना चाहिए, तभी तो माइनस वन यहाँ पर करेंगे। तो मतलब अपने लेफ्ट वाले में इसकी जो भी, इस इंडेक्स की जो भी इंक्रीमेंट वैल्यू थी वो मैंने यहाँ पर प्रोपेगेट कर दिया, ठीक है। और अब, अब मैं टॉप वैल्यू निकाल लेता हूँ। Top underscore value will be equal to S T, जो भी मेरा वेक्टर है उसका इंडेक्स में जो भी वैल्यू होगा प्लस इंक्रीमेंट्स में सेम इंडेक्स में जो भी वैल्यू होगा। यहाँ तक क्लियर है। अब S T dot pop underscore back कर दो, ठीक है, हटा दिया उसको हमने क्योंकि हमें पॉप करना था। और इंक्रीमेंट्स में, सॉरी, इंक्रीमेंट्स जो है मेरा उसका इंडेक्स में याद करो कोई जो भी वैल्यू रहा होगा उसको भी मुझे हटाना है, राइट। पॉप अंडरस्कोर बैक, इसको भी हटा दिया मैंने, ठीक है। और रिटर्न क्या करना है, टॉप अंडरस्कोर वैल्यू जो भी है। ये चीज़ समझ में आ गया, जो मैंने समझाया था बिल्कुल यहाँ पर मैंने वही लिखा है, राइट, ठीक है। अब आ जाते हैं अपने इंक्रीमेंट फंक्शन पे। तो मैंने आपको बोला था ना कि के का वैल्यू बड़ा भी हो सकता है। Note K's value can be greater than S T dot size. तो मुझे जो मिनिमम होगा वही लेना पड़ेगा। इंट, अ, यहाँ पर इंडेक्स ऐसे निकालेंगे, I D X is equal to minimum of K comma S T dot size, ठीक है। माइनस वन, नहीं सॉरी, जो भी मिनिमम आएगा इन दोनों में से, इसको इंटीजर में कन्वर्ट कर देते हैं, इन दोनों में से जो भी मिनिमम आएगा उसमें माइनस वन कर दिया, क्योंकि इंडेक्स निकालना है ना मुझे। के जो है वो वन बेस्ड है एक्चुअली में, इंडेक्स निकालने के लिए मैंने माइनस वन कर दिया है, ठीक है। और अब बस यहाँ पर चेक कर लो, अगर I D X is greater than equal to zero है तब मैं क्या करूँगा, बस उस इंडेक्स में मैं इंसर्ट कर दूँगा इस वैल्यू को, इंक्रीमेंट्स ऑफ I D X में जो भी वैल्यू ऑलरेडी रही होगी उसमें मैंने इस वैल्यू को भी ऐड कर दिया। यहाँ तक क्लियर है? याद करो मैंने क्या बोला था कि के बॉटम के दो एलिमेंट को, मान लेते के की वैल्यू दो है तो बॉटम के दो एलिमेंट को इंक्रीमेंट करना है, तो मैं क्या करता था, जो दूसरा वाला एलिमेंट का इंडेक्स होता था, इंडेक्स होता था उसमें बस वैल्यू ऐड करके रख देता था, फिर बाद में उसको प्रोपेगेट करता था। देखो प्रोपेगेशन मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, ये रहा लाइन नंबर ट्वेंटी फाइव में प्रोपेगेशन कर रहा हूँ, उस वैल्यू का यूज़ कर लूँगा, उसको प्रोपेगेट कर दूँगा, फिर उसको हटा दूँगा पॉप के टाइम पे, ठीक है। अब देखो सारा ऑपरेशन ओ ऑफ वन है, ये भी ओ ऑफ वन है, ये भी ओ ऑफ वन है, ये सारे ओ ऑफ वन है, ये भी ओ ऑफ वन है, ठीक है। एक बार रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. हाँ, हमने स्पेस लिया है ओ ऑफ मैक्सिमम साइज, है ना, इंक्रीमेंट्स लेने के लिए और ये स्टैक लेने के लिए, वेक्टर लेने के लिए। Indeed yes, example test cases pass हो गए, सबमिट करके देखते हैं। कोई भी डाउट होता है raise in the comment section, I try to help you out. And congratulations to those who were able to get this badge. Consistency is the key. See you in the next month. Thank you.